हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपको बताऊंगा कलोंजी से मिलने वाले 10 बहुत ही इनक्रेडिबल हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इन बेनिफिट्स को हासिल करने के लिए आप कलोंजी किन किन तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, कलोंजी हमारे खाने को और हमारे ग्रेवीज़ को एक बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर और एक बहुत ही बढ़िया सा अरोमा तो देती ही है, बट इसके साथ साथ कलोंजी के अंदर बहुत सारे ऐसे हेल्थ बेनिफिट्स हैं जो छुपे हुए हैं। लेकिन अगर आप इन हेल्थ बेनिफिट्स को लेना चाहते हैं, उनका बेनिफिट उठाना चाहते हैं, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप कलोंजी को सही तरीके से इस्तेमाल करें। इसलिए अभी आगे मैं आपको जो भी बेनिफिट्स बताने वाला हूँ, उन बेनिफिट्स के साथ साथ मैंने कलोंजी को इस्तेमाल करने का तरीका भी आपको बताया है। तो आप जो भी बेनिफिट लेना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग ही आप इसको यूज़ कीजिएगा, तभी आपको उसका सही मायनों में बेनिफिट मिल पाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अब इस वीडियो को आगे बढ़ाता हूं। लेकिन आगे बढ़ाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि आने वाले समय में भी इसी तरह के कंटेंट, इसी तरह की वीडियोस आपको देखने को मिल जाएं। कलौंजी के अंदर एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं और ये आपकी स्किन को हेल्दी बनाने के लिए, स्पेशली अगर आपको कील मुहासों की प्रॉब्लम है यानी एक्नी पिंपल्स की प्रॉब्लम है, उसको ठीक करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती है। अगर आप एक्नी और पिंपल्स को दूर करने के लिए कलौंजी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप एक कप मौसमी का जूस ले लीजिए और उसमें आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिला लीजिए। इस लोशन को आप सुबह शाम अपने फेस के ऊपर लगाइए, 10 से 15 मिनट के लिए इसको छोड़ दीजिए और उसके बाद हल्के गुनगुने पानी से इसको वॉश कर लीजिए। I am sure within a week ही आप काफ़ी फ़र्क महसूस करेंगे अपने कील मुहासों में भी, और इसके बाद एक्नी के बाद जो आपके चेहरे पे काले दाग रह जाते हैं वो भी काफ़ी आपके लाइटन होना शुरू हो जाएंगे। तो ये बहुत ही अच्छा इफेक्ट है कलौंजी का। अगर आपके चेहरे पे पिंपल्स हैं तो उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। दूसरा एक बहुत बढ़िया बेनिफिट जो कलौंजी से आपको मिलता है वो है डायबिटीज़ कंट्रोल के लिए, यानी ब्लड शुगर को मैनेज करने के लिए। अगर आपका ब्लड शुगर बढ़ा रहता है, आपको डायबिटीज़ की शिकायत है, तो उस केस में आप कलौंजी को इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसको इस्तेमाल करने का जो तरीका है वो ये है कि आप ब्लैक टी के अंदर आधा चम्मच कलौंजी का तेल मिला लीजिए और सुबह खाली पेट उसको रोज़ाना पीजिए। कलौंजी के अंदर एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, यानी ये आपके ब्लड के अंदर शुगर के, ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन को स्लो डाउन कर देता है और इसके साथ साथ ये आपकी बॉडी के अंदर इंसुलिन की सेंसिटिविटी को और इंसुलिन की एक्शन को भी इम्प्रूव कर देता है। और ये दोनों ही चीज़ें आपकी ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती हैं।
तीसरा अमेजिंग बेनिफिट जो आपको कलौंजी से मिलता है वो है आपकी मेमोरी बूस्ट करने के लिए, आपकी याददाश्त को बूस्ट करने के लिए और अस्थमा को क्योर करने के लिए। अगर आप कलौंजी इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी मेमोरी को बूस्ट करने के लिए तो उसके लिए आपको आधा चम्मच पिसा हुआ कलौंजी लेनी है, यानी कलौंजी ग्राउंडेड कलौंजी लेनी है आपको आधी चम्मच, और उसके अंदर एक चम्मच आपको मिलाना है शहद। इसको आपको रोज़ाना सुबह शाम चाटना है और इसको ऊपर से पानी या दूध ले सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप अस्थमा के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं कलौंजी को तो इसी चीज़ को यानी पिसी हुई कलौंजी और शहद को आपको मिलाना है गर्म पानी के अंदर और इसको चाय की तरह सिप करते हुए पीना है। तो अगर इस तरह से आप इसको पियेंगे गर्म पानी के साथ तो ये अस्थमा में आपके लिए बेनिफिशियल होगा, और अगर आप इसको डायरेक्टली ले लेंगे तो ये आपकी मेमोरी को बूस्ट करने का काम करेगा। हेडेक यानी सर दर्द को दूर करने में भी कलौंजी बहुत इफेक्टिव है। अगर आपको सर दर्द की शिकायत है तो उस केस में आप कलौंजी ऑयल लेकर उसकी मसाज कर सकते हैं अपने फोरहेड के ऊपर, और इससे आपका जो दर्द है सर का वो फ़ौरन छूमंतर हो जाएगा। काफ़ी इफेक्टिव है आपके सर दर्द के लिए। बॉडी के और भी किसी पार्ट पे अगर आपको पेन है तो उस केस में भी आप इसका कलौंजी का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा आपके किसी भी तरह के पेन के लिए। स्पेशली अगर आपको सर में दर्द है तो उसमें तो बहुत ही बढ़िया इफेक्ट है कलौंजी ऑयल का। कलौंजी आपका वेट लॉस करने में भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो आप जान लीजिए कि कलौंजी आपकी एपेटाइट को सप्रेस करती है, यानी भूख को कम करती है, और इसके साथ साथ हमारी बॉडी में कुछ जीन्स होते हैं जो कि हमारे वेट को गवर्न करते हैं, उन जीन्स को भी डायरेक्टली इम्पैक्ट करती है ये कलौंजी। तो अगर आप अपना वेट लॉस करना चाहते हैं तो उस केस में आप जो एक नॉर्मल सी चीज़ है जिसको हम लोग बोलते हैं कि आप गुनगुने पानी के अंदर नींबू मिला लीजिए और हनी मिला लीजिए, ये मोस्टली सभी लोग इस्तेमाल करते हैं। अगर आप इसी चीज़ के अंदर आधा चम्मच पिसा हुआ कलौंजी का पाउडर मिला लेंगे, फिर आप देखिए कि आपको कितनी ज़्यादा जल्दी इससे इफ़ेक्ट मिलता है। यानी आपको करना क्या है, आपको एक गिलास गुनगुना पानी लेना है, उसके अंदर एक नींबू का जूस डालना है, एक चम्मच शहद डालना है और आधा चम्मच कलौंजी पिसी हुई पाउडर डालना है। ये जो कंकॉक्शन आपका बनेगा ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगा। वैसे तो बिना कलौंजी के भी काफ़ी इफेक्टिव होता है ये ड्रिंक, लेकिन अगर आप इसमें कलौंजी डाल लेंगे तो इसकी जो इफिकेसी है वो काफ़ी गुना बढ़ जाएगी और आपको ज़्यादा फास्ट रिजल्ट्स मिलेंगे वेट लॉस के लिए। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि कलौंजी का तेल सर दर्द के अलावा बॉडी के और भी बहुत सारे ऐसे दर्द हैं जिनको ठीक करता है। तो अगर आपको स्पेसिफिकली जोड़ों में दर्द है, आपके घुटनों में दर्द है या कमर में दर्द है या आपको अर्थराइटिस की शिकायत है तो उस केस में भी आप कलौंजी को इस्तेमाल कर सकते हैं। इस केस में आप कलौंजी को किस तरह इस्तेमाल करेंगे, देखिए एक बड़ा चम्मच ले लीजिए आप सरसों के तेल का और उसके अंदर आधा चम्मच कलौंजी आप मिला लीजिए और इसको आग पर पकाइए। इसको आपको आग पर तब तक पकाना है जब तक ये तेल जलने ना लग जाए, इसमें से स्मोक ना उठने लगे, धुआं ना उठने लगे। जब ये अच्छी तरह से पक जाए तो आप इसको अलग रख लीजिए, थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए, पूरा ठंडा नहीं करना है, इतना ठंडा कर लीजिए जिसमें आपको बर्दाश्त कर सकें।
उस गरम गरम तेल को आप अपने जोड़ के ऊपर मालिश करिए और इससे आपके जो जोड़ हैं, चाहे वो अर्थराइटिस की वजह से पेन हो उसमें या और किसी वजह से हो या किसी चोट की वजह से हो, वहाँ स्वेलिंग भी ये कम करेगा और पेन में भी आपको काफ़ी हद तक राहत देगा। कलौंजी आपके ब्लड प्रेशर को कम करने का भी काम करती है और इसके साथ साथ आपके कोलेस्ट्रॉल को भी मैनेज करती है। कलौंजी का इस्तेमाल करने से आपका ब्लड प्रेशर तो कम होगा ही होगा, इसके साथ साथ आपका जो एलडीएल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल है वो कम होगा, आपका जो एचडीएल कोलेस्ट्रॉल है वो बढ़ेगा और आपका ट्राइग्लिसराइड भी, ट्राइग्लिसराइड एक बहुत ही बुरी चीज़ है जो बड़ी मुश्किल से ठीक होती है, या तो कलौंजी का इस्तेमाल करने से आपका जो ट्राइग्लिसराइड है वो भी कम होना शुरू हो जाता है। इसको अगर आप अपने ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं या ट्राइग्लिसराइड या कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके लिए आपको आधा चम्मच कलौंजी का तेल लेना है और उसको एक गिलास गुनगुने पानी के साथ दिन में दो टाइम इस्तेमाल करना है और इससे आपका जो ब्लड प्रेशर है वो भी कम हो जाएगा और आपका जो कोलेस्ट्रॉल है वो भी कम हो जाएगा, ट्राइग्लिसराइड भी इनफैक्ट कम हो जाएगा। कलौंजी आपके किडनी के पेन को कम करने का भी काम करता है। अगर आपकी किडनी में कोई स्टोन है या फिर आपकी किडनी में इन्फेक्शन है और उसकी वजह से पेन हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए आप कलौंजी को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको इस्तेमाल करने का जो तरीका है वो ये कि आपको दो चम्मच लेना है शहद और इस दो चम्मच शहद में आपको मिलाना है आधा चम्मच कलौंजी का तेल और इस मिक्सचर को आपको लेना है एक ग्लास गर्म पानी के साथ और ये तुरंत आपके जो दर्द है किडनी का उसको भी ठीक कर देगा, किडनी में कोई स्वेलिंग या इन्फेक्शन या इन्फ्लामेशन है उसको भी ठीक कर देगा और फर्दर स्टोन बनने की जो प्रोसेस होता है उसको भी स्लो डाउन कर देगा या उसको भी रोक देगा। तो ओवरऑल किडनी को प्रोटेक्ट करने का काम भी करती है कलौंजी। कलौंजी आपकी डेंटल हेल्थ को इम्प्रूव करने का भी काम करती है। अगर आपको दांतों की कोई प्रॉब्लम है, पायरिया है या आपको दांतों में ठंडा गर्म पानी लगता है या दांत में दर्द रहता है या डेंटल कैरीज हैं, तो उस केस में आप कलौंजी का ऑयल दही में मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा चम्मच कलौंजी का ऑयल ले लीजिए और उसमें आधा चम्मच दही मिला लीजिए और इसको आपको मंजन की तरह मलना है अपने मसूड़ों के ऊपर और अपने दांतों के ऊपर। दिन में दो टाइम इसको यूज़ करिए, ये आपके दांत से कीड़ा भी निकाल देगा, ये आपके दांत के दर्द को भी कम कर देगा, डेंटल कैरीज को भी कम कर देगा, कैविटीज़ को भी कम करने में काम करेगा और ओवरऑल आपकी जो ओवरऑल ओरल हाइजीन है उसको इम्प्रूव करने का काम करेगा। कलौंजी आपकी इम्यूनिटी को भी एनहांस करने का काम करती है। अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है और आप बार बार बीमार पड़ते हैं और उससे बचना चाहते हैं, अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करना चाहते हैं, तो आप कलौंजी को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको दो चम्मच शहद लेना पड़ेगा और उसमें मिलाना पड़ेगा आधा चम्मच कलौंजी का तेल। इस मिक्सचर को आप एक गिलास गुनगुने पानी के साथ रोज़ाना सुबह के टाइम में लीजिए खाली पेट और इससे विद इन सेवन और टेन डेज़ और फोर्टीन डेज़ आप देखेंगे कि आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होनी शुरू हो जाएगी, आपकी जो बार बार बीमार पड़ने की आदत है वो कम होनी शुरू हो जाएगी और आप ज़्यादा हेल्दी फील करेंगे।
दोस्तों, कलौंजी एक ऐसी चीज़ है जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स लेकर आती है। ये जो 10 बेनिफिट्स मैंने आपको मेनली बताए, इसके अलावा भी अनगिनत ऐसे बेनिफिट्स हैं जो कलौंजी का इस्तेमाल करने से आपको मिल सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने आपको जितने भी बेनिफिट्स बताए हैं ये सभी साइंटिफिकली प्रूवन हैं और प्रैक्टिकली भी हमने देखा है कि इस तरह से इस्तेमाल करने से इनका बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलता है। अगर आपने कभी कलौंजी इस्तेमाल करी है और उससे आपको कुछ अच्छे बेनिफिट्स मिले हैं या नहीं मिले हैं तो अपने एक्सपीरियंसेस हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा कमेंट सेक्शन में। बहुत अच्छा लगेगा अगर आप अपने कमेंट्स हमारे साथ शेयर करेंगे और हमारे जो फेलो व्यूअर्स हैं उनके साथ आप अपने कमेंट्स शेयर करेंगे तो। इसके साथ साथ अगर आप कुछ और ऐसी चीज़ है जो जानना चाहते हैं तो आप मुझसे वो भी कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। डॉक्टर सलीम फॉर यू मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, वहाँ पर आप मुझे डायरेक्ट डीएम कर सकते हैं या फिर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ यहाँ तक वीडियो देख ली है तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे भी हमारी वीडियोस में हमारे साथ बने रहिएगा। मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी जगह पर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Tata, bye bye and stay healthy Hamesha.